नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। बात करेंगे महाराष्ट्र की सियासत में चल रहे एक अलग मुद्दे पर। जी हां, जहां सत्ता परिवर्तन का मुद्दा तो था ही, सीएम पद की कुर्सी पर कई सारे सवाल थे क्योंकि दावेदार भी तीन चार थे, जैसे एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री जो पहले थे, पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, देवेंद्र फडणवीस की बात कर ले जो साल 2014 से 2019 तक सीएम पद पर थे, राज ठाकरे भी कहीं ना कहीं अब दावेदारी पेश करेंगे ही, जब वो Shivsena से अलग हुए थे तो पक्का उनको यहाँ पर आगे की सोचना पड़ रहा और सीएम पद के लिए ही जाएंगे। लेकिन इन सब के बीच सबसे बड़ा आज के समय में मुद्दा बन गया है Shivsena का चुनाव चिन्ह, कोर्ट का फैसला और संविधान पीठ के पांच जजों की सुनवाई। सीजेआई एनवी रमना जो थे वो अभी तक सुनवाई कर रहे थे, लेकिन उनका रिटायरमेंट हुआ तो उन्होंने ये मामला पांच जजों की बेंच को सौंप दिया। इसी वजह से इस मामले पर लगातार सुनवाई टलती गई, क्योंकि सीजेआई एनवी रमना ने इस मामले को पूरी तरीके से घोल के पी रखा था। लेकिन जब पांच जजों की संविधान को पीठ को भेजा गया ये मामला, तो ये हकीकत सामने आई कि उनको थोड़ा समय लग रहा है केस स्टडी में, ऐसी रिपोर्ट के अनुसार खबरें थीं। लेकिन इसके बाद आज कुछ बड़ी खबरें सामने आती हैं कि जो लगातार शिंदे गुट ये दावा कर रहा है कि उनके पास बहुमत है, यानी कि उनके पास दो तिहाई बहुमत है, तो Shivsena का चुनाव चिन्ह और Shivsena पार्टी पर दायित्व उनका बनता है। लेकिन आज ही बड़ी खबर सामने आई कि दो जो दूसरा कैबिनेट विस्तार होगा, जो उनतालीस विधायक हैं, अगर पचपन विधायक पहले Shivsena में से थे, उसमें से अगर दो तिहाई चाहिए तो कम से कम सैंतीस विधायक होने चाहिए यहाँ पर शिंदे गुट में। लेकिन अब यह कहा जा रहा है कि जो दूसरा कैबिनेट विस्तार होगा, अगर उसमें कुछ मंत्रियों को जगह नहीं मिलती, अभी भी इकतीस मंत्री बिना पद के हैं, कुछ मंत्रियों को जगह नहीं मिलती है तो वो नाराज होकर वापस उद्धव के पास जा सकते हैं। ना उद्धव के पास ही सही, राज ठाकरे के पास भी जा सकते हैं, कई सारे ऑप्शन उनके पास रहेंगे, क्योंकि बगावत करिए कुछ ना कुछ तो फल चाहेंगे। जैसे शिंदे को सीएम पद मिला, वैसे वो भी कोई ना कोई पद की लालसा रखे होंगे जरूर, क्योंकि जनता की सेवा पद से ही होती है। अब बात आता है कोर्ट के फैसले पर। हमारे इस खास डिबेट में हमारे साथ मौजूद हैं अबरार सर, जिनसे सवाल लेंगे। सबसे पहला और तीखा सवाल यही है कि कोर्ट के फैसले में इतनी देरी क्यों हो रही है, और अगर आएगा तो क्या वो झटका शिंदे गुट के लिए आएगा, क्योंकि अभी तक उद्धव ठाकरे ने बड़े ही कह सकते हैं कॉन्फिडेंस के साथ ये कही कि दो तिहाई बहुमत ये सब मायने नहीं रखती, दल बदल कानून यहाँ लागू होता है और आपने दल बदला है और आप पर ये सारे धाराएं होंगी, उसके बाद ही आपसे शिंदे गुट जो भी है इसको बर्खास्त किया जाएगा, इन विधायकों की अयोग्यता पर सुनवाई होगी। इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, supreme court में जब ये मामला गया उद्धव ठाकरे के द्वारा, जब चौदह विधायकों के अयोग्यता वाले मामले को लेकर के supreme court का रुख किया गया, उसके बाद से ही लगातार supreme court में जब जब इस मामले की सुनवाई हुई है तब तब जो है चीफ जस्टिस जो थे एन वी रमना, अब वो रिटायर हो चुके हैं, उन्होंने इस मामले में जिस तरीके से गंभीरता से सुनवाई की और लगातार हर बारीकी को जो है अच्छे ढंग से देखा है और साथ ही उन्होंने इस मामले को और ज़्यादा परखने के लिए संवैधानिक पीठ को भी सौंप दिया है।
जी।
और इसलिए इस मामले को ज़्यादा गंभीरता से सुना जा रहा है क्योंकि यह मामला किसी प्रदेश के सरकार के बने रहने और उसके गिरने से जुड़ा हुआ है। अगर इसमें कोई फैसला आएगा तो जाहिर सी बात है कि एकनाथ शिंदे को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ सकता है। साथ ही बीजेपी के वो तमाम रणनीति जो है वो भी कहीं ना कहीं रायगा चली जाएगी। तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी ज़्यादा जवाबदेही है, इसीलिए इस मामले में इतना ज़्यादा समय जो है वो लिया जा रहा है। हालाँकि उद्धव ठाकरे के जो वकील हैं कपिल सिब्बल, उनके द्वारा कहा गया है कि अगर इस तरीके का नैरेटिव लोकतांत्रिक देश में सेट किया जाएगा तो फिर चुनी गई सरकारों पर लोगों का जो भरोसा है वो नहीं रह जाएगा, क्योंकि सरकार में जब किसी को चुन करके भेजा जाता है तो लोग अपने मताधिकार का इस्तेमाल करते हैं और ऐसे में अगर कोई ताकत और पैसे के बलबूते पर सरकार को इस तरीके से तोड़ता है, मरोड़ता है और अपने पाले में तमाम नेताओं को नेताओं को साधने की कोशिश करता है तो ये जो है लोकतांत्रिक देश के लिए अच्छे संकेत नहीं है।
जी।
इसके बाद हरीश साल्वे ने भी इस बयान का पुरजोर जो है एक तरीके से जवाब दिया था और कहा था कि अगर दो तिहाई से भी ज़्यादा विधायक अगर नेतृत्व के खिलाफ हो जाते हैं तो ऐसे में दल बदल कानून लागू नहीं होता। लेकिन चुनाव आयोग का भी एक अहम जिक्र यहाँ पे करना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि चुनाव आयोग में भी ये सारे मामले चल रहे हैं और पार्टी के एक तरीके से कब्जेदारी को लेकर के भी तमाम मामला जो है चुनाव आयोग पहुंचा है। हालांकि चुनाव आयोग को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा निर्देशित किया गया है कि जब तक यह मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है तब तक इस पर चुनाव आयोग फैसला नहीं ले। लेकिन कुल मिलाकर के बात यही है कि अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा तो एकनाथ शिंदे को झटका लग सकता है, क्योंकि विरासती तौर पर अगर देखा जाए पार्टी को तो शिवसेना पार्टी उद्धव ठाकरे के पाले में जाती हुई नजर आती है।
देखिए, यहाँ पर मैं टोकना चाहूँगा क्योंकि जैसे आपने कहा कि शिंदे को बड़ा झटका लग सकता है, दरअसल वो झटका एक और दे सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर शिवसेना उद्धव के पास ही रहती है, सुप्रीम कोर्ट या चुनाव आयोग को जब फैसला आता है तो उनके पास फिर भी विकल्प रहेगा। अभी जो आज एक बयान सामने आया रामदास कदम का, उन्होंने ये कहा कि जो नेतृत्व उद्धव और आदित्य का था वो तो किसी की सुन ही नहीं रहे थे। वो तो अच्छा हुआ एकनाथ शिंदे का कि उन्होंने बगावत कर दी और शिवसेना पर भी दावा कर दिया और बाला साहब ठाकरे के विचारों पर आज भी अडिग हैं, कांग्रेस और एनसीपी से दूर हैं। ये बात बहुत उन्होंने लाजमी कही, लेकिन उन्होंने ये भी बात जोड़ी थी कि अगर आदित्य और उद्धव ऐसे ही फैसले लेते रहते तो कुछ समय बाद सभी विधायक बीजेपी में शामिल हो जाते। उन्होंने ये कहा था कि हम अपना इस्तीफा शिवसेना से देकर बीजेपी में चले जाते क्योंकि हमारे पास लास्ट ऑप्शन वही बचता, कांग्रेस और एनसीपी से दूर होने का, शरद पवार और अजित पवार से दूर होने का। ये बात उन्होंने जोड़ी। अब यही बात अगर सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई हुई थी, दलीलें रखी गई थी, उसको भी जोड़ा जाए तो जो काम एकनाथ शिंदे ने करे, जो कद उनका बन चुका है, जो कद बागी विधायकों का बन चुका है, वो कद को आसानी से बीजेपी स्वीकार करेगी। बीजेपी को क्या दिक्कत है, उनतालीस विधायक को जोड़ लेगी अपने साथ, तो सरकार तो रही गिरने से, सरकार बल्कि मजबूत हो जाएगी बीजेपी की। बीजेपी का जो दाव था वो पूरी तरीके से प्रबल रहेगा, क्योंकि उद्धव बार बार यही कह रहे थे कि इनको सीएम पद की लालच नहीं, इनको शिवसेना खत्म करनी है, इनको शिवसेना से दिक्कत है, क्योंकि शिवसेना कभी भी कुछ भी खिला कर देती है, जैसे साल 2019 में कर दिया था और मुख्यमंत्री कुर्सी छिन गई थी देवेंद्र फडणवीस से। इसी वजह से अगर शिंदे कोर्ट के फैसले के बाद बीजेपी में विलय कर लेते हैं तो भी वो मुख्यमंत्री बने रह सकते हैं। लेकिन क्या वहां पर शिंदे के जो विधायक हैं वो बीजेपी में जाना चाहेंगे या राज ठाकरे के पास जाना चाहेंगे? क्योंकि बाला साहब ठाकरे के जब विचारों की बात आती है तो सबसे शुरुआत, जो सबसे कह सकते हैं नींव, वो Shivsena पार्टी है। उसी में रहकर ही बाला साहब ठाकरे के विचारों को आगे लेके जा सकते हैं, वरना बीजेपी का नेतृत्व किसके हाथ में, ये बात किसी से नहीं छुपी। अब अगला सवाल यही है कि कोर्ट का फैसला चल ही रहा है, लेकिन पांच जजों की जो संविधान पीठ तैयार की गई है, आठ सवाल हैं उनके, और आठ सवालों को लेकर क्या लगता है कि शिंदे जो हैं उन पर अपनी कहीं ना कहीं राय रखते नजर आएंगे? मुख्यमंत्री भी हैं, उनके हाथ में सरकार भी है इस समय, और बीजेपी भी उनके समर्थन में है। तो जो आठ सवाल, पांच जज, इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, एकनाथ शिंदे के लिए बड़ी मुश्किल ये भी है कि वो जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट में अपनी दलीलें रख रहे हैं तो उसको लेकर के उनके पीछे भारतीय जनता पार्टी भी खड़ी है और कहीं ना कहीं एकनाथ शिंदे को इस बात की उम्मीद है कि आने वाले समय में अगर कोर्ट का फैसला उनके खिलाफ भी आता है, जैसे कि आपने बताया पांच जजों की बेंच जो वो बनाई गई है और इस मामले को बहुत जो है एक तरीके से जो है बहुत बारीकी से सुना जा रहा है, तमाम पहलुओं पर जो है वो ध्यान दिया जा रहा है। तो ऐसे में एकनाथ शिंदे इस मामले में किसी तरीके की अगर दलील रखते भी है तो उनसे बहुत सारे सवाल जो है वो कोर्ट के द्वारा पूछे जाएंगे। जिस तरीके से सरकार गिराई गई और लगातार रिजॉर्ट वाली पॉलिटिक्स जो देखने को मिली, तो इस पर भी सवाल पूछे जाएंगे कि दरअसल ये सारे पैसे क्यों और किसके द्वारा खर्च किए जा रहे थे।
जी।
क्या एकनाथ शिंदे खुद की सरकार बनाने या मुख्यमंत्री बनने के लिए ये सारा दाव पेच जो है वो चल रहे थे, या फिर विधायक अपनी मर्जी से सूरत और आसाम जा रहे थे? ये तमाम सवाल उनके लिए उतने ज़्यादा आसान नहीं होंगे। इनका जवाब देने के बाद ही सुप्रीम कोर्ट किसी अंतरिम फैसले पर पहुंच पाएगा।
तो ये थे हमारे खास योग्य बरार जिन्होंने ज़्यादा जानकारी दी, लेकिन आपको जाते जाते कुछ और जानकारी देना चाहते हैं। जैसे सुप्रीम कोर्ट के जो सीजेआई थे एनवी रमना, उन्होंने पांच संविधान जजों की पीठ को ये मामला सौंपा है, ट्रांसफर किया है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयोग को यह आदेश दिया है कि अभी इस मामले पर सुनवाई ना करें। चुनाव आयोग ने कहा कि जब कोई पार्टी चुनाव चिन्ह के मसले को लेकर, सिंबल को लेकर हमारे पास आती है तो सुनवाई करना हमारा एक तरीके से कहीं ना कहीं पहलू बनता है, हमारा कदम बनता है। उसके बाद उद्धव ठाकरे ने अभी तक दस्तावेज इस वजह से नहीं सौंपे अपने चुनाव आयोग के समक्ष, क्योंकि उनको कोर्ट के फैसले का इंतजार है कि शिंदे गुट के सोलह अयोग्य विधायकों पर क्या सुनवाई होती है, क्या वहां से इनका फैसला उद्धव के समर्थन में आता, अगर आता है तो उद्धव की सरकार वहीं से हम वापसी करते देख सकते हैं, और फिर उसके बाद चुनाव आयोग अपना फैसला भी इस पर सुना सकती है उद्धव के सबूतों के द्वारा। तो उद्धव मुखिया थे, ये बात तो तय है, Shivsena के नेता बनाए गए थे एकनाथ शिंदे, लेकिन आपके ऊपर छोड़ते हैं, आप किसको देखना चाहते हैं, किसके पास देखना चाहते हैं Shivsena का चुनाव चिन्ह, और क्या आप चाहते हैं उद्धव ठाकरे की महाराष्ट्र में वापसी हो, तो अपनी राय खुलकर कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम बड़ी खबरों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।